सेशन में दो महत्वपूर्ण बातें डिसाइड की गई पहली के एक कोडिनेशन कमिटी होगी और दूसरी कि जल्दी से जल्दी जो सीट शेरिंग का मामला है उसको हम डिसकस करके उसमें हम रेजलूशन निकाल देंगे नरेंद्र मोदी और अदानी जी के वीच में जो रिष्टा है उसके बारे में मैंने कल बोला इंटरनेशनल फाइनेंशल न्यूस पेपर्स में आया है कि एक बिलियन डॉलर पैसा हिंदुस्तान से गया है बाहर गया है और वापस आया है नरेंद्र मोदी जी जी ट्वेंटी करा रहे है और हिंदुस्तान की इज़्जत का मामला है नरेंद्र मोदी जी को कह देना चाहिए कि वो इंक्वाइरी कराएंगे और अगर वो इंक्वाइरी नहीं कराएंगे तो फिर पूरे देश को पता लग जाएगा कि क्यों inquiry नहीं कराई जा रही है स्टेज पे जो नेता हैं जो पार्टीज हैं वो हिंदुस्तान के साथ परसेंट लोगों को रेप्रेजेंट करती है और अगर हम एक साथ मिलके चुनाव लड़ेंगे तो बीजेपी चुनाव जीत ही नहीं सकती है और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि जो हमारी पार्टीज हैं जो हमारी नेता हैं उनके वीच में जो रैपॉर है जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो गहरी होती जा रही है और मुझे लगता है कि इंडिया अलायंस बीजेपी को चुनाव में आसानी से हरा देगा बीजेपी हिंदुस्तान के गरीब लोगों से धन छीन कर चुने हुए दो-तीन लोगों को देती है हमने प्रोग्राम्स की बात की है एक हम कुमिटी बना रहे हैं जो पॉलिसी के बारे में डिस्कॉशन करेगी और जो हमारे किसान हैं, मजदूर हैं, गरीब लोग हैं उनके लिए जो हमारा विजन है वो हम थोड़ी ही देर में हिंदुस्तान को आप सब को दिखाएंगे थैंऔर के बात क्यारा विजि आप सेकरेगी नट रहें